नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। बिहार से लेकर हरियाणा तक अग्निपथ के आक्रोश में जल रहा है और कुछ युवा हरियाणा के भिवानी से दिल्ली कूच किए थे अग्निपथ के विरोध को लेकर के और दिल्ली से उन्हें लौटा दिया गया। तो ये मिले हैं हम सबको, तो उन्हीं से हम बात करते हैं। सरकार तो कह रही है कि चार साल तो हम नौकरी दे ही रहे हैं, जिसको आना है आए, जिसको ना आना है ना आए।
बिल्कुल, देखिए सरकार कह रही है चार साल की नौकरी। हम पूछना चाहते हैं प्रधानमंत्री से और देश के मुखिया पर देश के मुखिया से, क्यों नहीं आप विधायक और सांसद के लिए भी पॉलिसी बनाते एक साल छः महीने के लिए, जो अच्छा वो करेगा तो जनता के लिए काम उसको रखेंगे, नहीं हटा देंगे। क्यों नहीं आर्मी के जो जवान उनके लिए आपने बना दी, जो अधिकारी है सेना के उनके लिए पॉलिसी क्यों नहीं बना रहे? उनको भी ऐसी पॉलिसी बनाओ कि टेम्परली भर्ती करेंगे और करेंगे। ये देश को रोजगार के सवाल पे सिकोड़ना चाहते हैं, क्योंकि एक ऐसी पैरेलल जो हम बात करेंगे पूरे देश के अंदर कि आज देश के अंदर जनसंख्या लगातार बढ़ती जा रही है, रोजगार लगातार घटते जा रहे हैं।
इन्होंने कहा कि बहुत ज़्यादा बेरोजगारी है, जिस तरह से ये बता रहे हैं, उसमें अगर चार साल की नौकरी मिल जा रही है तो दिक्कत क्या है?
दिक्कत ही दिक्कत है। हमारे जो देहात का एरिया है, जो गांव का एरिया है, वो लगभग निन्यानवे परसेंट डिफेंस के ऊपर है, निन्यानवे परसेंट डिफेंस के ऊपर निर्भर है। मान के चलो हमारे दादा पापा ताऊ डिफेंस में थे, आर्मी में थे, वो आते थे पैंतीस से चालीस साल में रिटायर आते थे।
आपके घर में कोई डिफेंस में है?
हाँ, मेरे ताऊ जी हैं, पहले दादाजी थे आर्मी में ही। हाँ, तो उससे ही जुनून था। पापा जी खेती करते थे तो सोचा था, ये नारा पाँचवीं क्लास से सुन रहे थे भाई जय जवान जय किसान। हमारे फादर खेती करते दिखते थे भाई किसान है, तो हमने सोचा था वो बॉर्डर पर जाके देश की सेवा करेंगे, पैसे से हमें कुछ नहीं लेना। ये बता रहे भाई पहली सैलरी इक्कीस हज़ार रुपये होगी, इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये दिन के कमा के महीने के हम वैसे भी कमा सकते हैं, हमारे घर पर रह सकते हैं। हाँ जी।
अब आगे आते हैं, आपका नाम क्या हुआ?
अखिल नाम है भाई मेरा।
आप कहाँ से हैं?
तो शाम से है भाई।
आप, आपके घर की कमाई कितनी होगी?
घर की कमाई कुछ ज़्यादा नहीं भाई, महीने की पंद्रह बीस हज़ार रुपये।
अच्छा, तो आप कब से सेना की तैयारी कर रहे हैं?
मेरे को तीन साल हो गए भाई।
सेना के अलावा कुछ दूसरे के बारे में नहीं सोचे?
नहीं भाई, इसी ने
वजह क्या थी?
वजह कुछ नहीं भाई, देश की सेवा करनी थी बस।
तो वही कह रहे हैं, एक मिनट भैया, एक मिनट रुक जाइए। वही वो सरकार कह रही है कि जिसको देश की सेवा करनी है उसको तो चार साल मौका दिया जा रहा है, तो वो क्यों नहीं आ रहा है, क्या क्यों विरोध कर रहा है?
चार साल में भाई कुछ नहीं होने वाला। चार साल आके इसके बाद यहाँ आके क्या करेंगे वो बताओ ना भाई। यहाँ के कुछ रोजगार नहीं है, सरकार कोई वो नहीं दे रही है भाई पॉलिसी की हम पेंशन वेंशन वगैरह कुछ करेंगे तो चार साल के बाद हमारा क्या फ्यूचर होने वाला वो बताओ ना भाई।
अच्छा, आप लोग ये बताइए, कोई भी अगर बता सकता हो कि सरकार का बार बार ये तर्क है कि ये जो नौकरी है सैनिकों की वो देश सेवा के लिए होती है और जो विरोध किया जा रहा है वो रोजगार के लिए है और जो रोजगार मांग रहे हैं वो इसका गलत विरोध कर रहे हैं, आप लोग इस बात से कहां तक सहमत हैं?
बिल्कुल भी सहमत नहीं है हम इस चीज़ से। ये मान के चलो, ये कह रहे हैं दस पाँच सात दिन पहले कि जो बीजेपी का मंत्री था उसने कहा था हम हमारे कार्यालय के बाहर नौकरी देंगे, कार्यालय के बाहर हमें चौकीदार रख लेंगे। तो ये तो क्या करना चाहते हैं, हमें एक चौकीदार बना के छोड़ना चाहते हैं, परमानेंट रख लो हमें, चाहे एक महीने की भी सैलरी मत दो, चाहे बीस साल रख लो, एक महीने की भी मत दो।
ये देश की सेवा की बात कर रहे हैं। हम इस धरती के अंदर पैदा हुए हैं, इसी भूमि के अंदर हमारे माँ बाप ने इस ज़मीन को संवारा है और इस ज़मीन के अंदर इस मातृभूमि की हमने पता है रक्षा कैसे होती है। हम हमारे परिवार से सेना के लोग, हमारे परिवार से आर्मी में जाते हैं लोग, शहादतें देते हैं, ये नौकरी के पैसे की लालच में नहीं करते, हम देश की रक्षा के लाल, लालच में करते हैं कि देश की सुरक्षा। होली दिवाली के त्यौहार पे ही अपने माँ बाप के साथ हम जश्न बनाते हैं, लेकिन हमारे परिवारों के लोग होली दिवाली के दिन देश की सुरक्षा मुहैया करवाते हैं और शहादतें देते हैं। ये सबसे बड़ा सवाल खड़ा होता है, देश की सुरक्षा के ऊपर भी खतरा। घुसपैठियों को रोकने वाली जो तंत्र है उसको ही आप ठेके पे कर देगा, कौन उसकी रुखवाली करेगा? ये सबसे बड़ा सवाल है देश की सुरक्षा।
देखो जी, मेरे को खुद को छः साल हो गए प्रैक्टिस करते हुए आर्मी के लिए। अब मैं चार साल के लिए वापस जाऊँगा तो अच्छी बात आप बताओ। चार साल में कुछ नहीं है जी।
ये ये सब है अफसरों के लिए क्यों नहीं हो रहा भाई साहब? एक बात ये भी तो है, अफसर भी देश की रक्षा करते हैं, ऐसा नहीं है वो रक्षा नहीं करते। ये सब पुलिस सिपाहियों के लिए क्यों बन रही है? अफसर कहाँ चल गए? अफसरों के लिए पुलिस बना लो, हम खुश हैं, कोई चक्कर नहीं।
देखो जी, क्या तो नियम सभी के लिए लागू हो, अब केवल सैनिक के लिए ये चार साल, अफसर भी तो शामिल होते हैं सेना में।
वो वीके सिंह है, वीके सिंह रिटायरमेंट के बाद भी छः महीने तक सुप्रीम कोर्ट में चल गए थे कि मेरी
हाँ, वीके सिंह ही कह रहे हैं कि जिसको आना है नौकरी करने के लिए वो आए और जिसको नहीं आना है वो ना जाए, सबको थोड़ा ना बुलाया जा रहा है।
वीके सिंह खुद रिटायरमेंट के बाद पैंतीस साल एज होने के बाद भी वो छः महीने के लिए सुप्रीम कोर्ट में अर्जी लगा दी, छः महीने और वो करूँगा मैं। तो वो अब वो फायदे गिना रहा है इस चीज़ के, जो खुद
बोल रहे हैं जवान सेना चाहिए, जवान सेना, हम उनसे जवान है, वीके सिंह से तो जवान है। वीके सिंह कम से कम साठ साल के हो गए, वो बोल रहे हैं कि भाई जवान सेना चाहिए, जवान सेना, हम उनसे तो जवान है।
बहुत लोग कहते हैं कि भाई सरकारी नौकरी लोग सब लोग लेना चाहते हैं, जबकि बहुत सारी प्राइवेट नौकरियाँ आ गई हैं, तो इस पे क्या कहेंगे?
प्राइवेट नौकरियाँ के बारे में हम तो कुछ पता है को नहीं, हमें तो बस एक बचपन तक यहाँ सीखी थी कि हमारे बाप दादे माँ बाबू सब नु है आर्मी में हैं, जो काके ताऊ हैं, भाई हैं, बड़े भाई सीनियर हैं, जो हमारे तो सारे आर्मी में गए हैं, तो हमें आर्मी का जुनून जज्बा हक देता है एक।
आपका नाम?
जसमेर बेरवाल जी नाम।
क्या करते हैं आप?
जी मैं अभी एमए किया हूँ और मैं नेट जेआरएफ की तैयारी करता हूँ, डिफेंस जी।
हाँ, ये डिफेंस स्टडीज में तैयारी करते हैं, तो इनसे एक, एक सवाल बनता है। आप सवाल ये है कि सेना के बड़े अधिकारी कर रहे हैं कि जो सेना है वो देश सेवा और जुनून और जज्बे के लिए होती है, रोजगार के लिए नहीं। आप क्या कहेंगे?
देखिए वो ये तो बात है कि जो जज्बा और देशभक्ति उसके लिए तो होती है, लेकिन ये भी सच है कि रोज़गार के लिए भी जाते हैं सेना में, सीधी सी बात है।
जो तनख्वाह मिलती है और ये उसे घर भी चलता, सब कुछ होता है। जो पहले जो पंद्रह साल वाले वो था, उसके बाद रिटायरमेंट आते थे, या मन करता था नहीं भी आते, तो उससे ज़िंदगी ही बन जाती थी जो आर्मी में जाता, सीधी सी बात है। और अभी जो ये कर दिया है चार साल के लिए, जो टाइम पीरियड की बात है, पहली बात तो ये कि जो चार साल के लिए किया है, तो आप ये कह रहे हैं कि चलो ठीक है कि देशभक्ति और उसके लिए होती है, जुनून के लिए, वो तो होता ही है हमारे बच्चों में, हमारे देश की मिलिट्री में वो तो होता ही आया है, इतिहास बता रहा है। तो अब वो चार साल में क्या जुनून क्या करेंगे? अगर चार साल में चले गए तो अंडर ट्रेनिंग ही चलते हैं, वो सीखते ही हैं। और चार साल में वो कौन ऐसा है कि वो जो ऐसा सोचेगा कि चार साल के लिए जान जोखिम में डालना, ये वो, मतलब ऐसे सीखेंगे और जल्दी यही जाना है मुझे चार, वो उनके मन में रहेगी कि चार साल के लिए ही आए और हमें चार साल ही करके जाना है, क्या करेंगे वो बच्चे, सत्रह से इक्कीस साल के बच्चे।
आपका नाम क्या हुआ?
रमन तो शाम से।
अच्छा, आप सेना की तैयारी करते हैं?
हाँ बिल्कुल, सेना की तैयारी करते हैं।
कितने साल हो गए आपको तैयारी करते हुए?
तैयारी करते हुए तीन साल हो गए, जब से भर्ती नहीं आई एक भी।
अच्छा, तो आप थोड़ा ये बताएंगे कि तैयारी आप लोग कैसे करते हैं, क्या क्या करते हैं, दिनचर्या बताइए तो अपना।
देखो सुबह हम देखिए, ऐसा नहीं है कि सिर्फ भागना ही भागना एक तैयारी है। तैयारी इसमें रनिंग की भी होती है, मेडिकल भी फिट रहना पड़ता है, दूसरी तीसरी चीज़ रिटर्न के लिए भी हमें तैयार रहना पड़ता है।
कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि आप सेना में क्यों जाएंगे, और भी तो सारी नौकरियां हैं, तो आप वहां पर क्यों नहीं जाते हैं?
देखिए, जो सेना का जुनून है, आपने पहला ही सवाल मेरे से किया था, जो सेना हमारे जुनून है, तो जुनून जिसका सेना में जाना शुरू से ही बन जाता है। ये टेंथ में थे भाई, टेंथ नाइन्थ वहीं से शुरू हो जाता है कि मुझे सेना में जाना, तो वो तो सेना में ही जाएंगे।
ये भी तो कहा जा रहा है कि भाई चार साल बाद आपको टाटा, अंबानी, महिंद्रा जैसी बड़ी बड़ी कंपनियां आपको अपना नौकरी देंगी, तो ये तो अच्छी बात है ना।
मैं ये कह रहा हूँ, देश एक व्यापारी के हाथों से नहीं चलना चाहिए। ये भारत देश है, ये सिर्फ किसान, जवान और छोटे व्यापारी, हर चीज़ हर हिसाब से।
बहुत बहुत बड़े बहुत बड़ी आबादी भारत की प्राइवेट कंपनियों में जा करके नौकरी करती है, उससे अपना घर चलाती है और अच्छी खासी जिंदगी जीती है। आपके भी गांव देहात में कई लोग होंगे जो प्राइवेट सेक्टर में जाके काम करते होंगे, तब तो ये अच्छी बात हुई ना।
देखिए, फिर सेना में भी ऐसा क्यों है? एक बात बताइए आप, जो हमारे मिश्रित अर्थव्यवस्था है, अब पूंजीपति इसके स्कीम के आने से खुश हो रहे हैं, बल्कि उनके ट्वीट भी आने लग गए, क्यों हम उनके जाके गार्ड का काम करेंगे क्या? हमारे बच्चे वो खुश हो रखे हैं, उनके तो बचेंगे, उनके तो बच रहा है सब कुछ उनको।
भाजपा के नेता तो कह रहे हैं कि उनके ऑफिस में जाके रहा जाएगा।
हाँ, वो वो खुद कह रहे हैं, ठीक है, कैलाश विजयवर्गीय ने खुद कह दिया है बिल्कुल सरेआम कि हम मैं इनको प्रेफर करूंगा। हाँ, प्रेफर ही करोगे आपके ऑफिस में, आरएसएस के ऑफिस में, और ये पूंजीपति तो खुश हो ही रहे हैं, इनको तो भाड़े के मिल जाए, इन्हीं के लिए तो तैयार हो रहा है सारा ये मसौदा, ये तो खुश होंगे ही।
अच्छा, चार साल बाद कोई अगर वहां से निकल कर आएगा तो फिर से मन से पढ़ाई कर पाएगा?
देखिए,
ऐसा कुछ नहीं है, मन से नहीं कर पाएगा वे।
वहाँ ये कह रहे हैं कि प्लस टू की प्लस टू की सनद मिल जाएगी। वहाँ चार साल के अंदर ड्यूटी करवाओगे या पढ़ाओगे या ये जो है ट्रेनिंग करवाओगे, क्या क्या हो सकता है, असंभव चीज़ है। सिर्फ वहाँ से क्या किया जाएगा, जो दसवीं बेस पे भर्ती देख के हम जाएंगे, वहाँ सिर्फ प्लस वन प्लस टू की कोई पढ़ाई नहीं होगी, वहाँ सिर्फ आते वक्त प्लस टू का डिप्लोमा मिल जाएगा। तो उसका फ़ायदा क्या है? ऐसे सनद ऐसी डिग्री लेने से क्या फ़ायदा, पढ़कर थोड़े नंबर आ जाए उससे बेटर है।
2019 में एयरफोर्स की नोटिफिकेशन लगड़ी थी, उसका कोरोना काल कर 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 2020 में पेपर होया, चंडीगढ़ पेपर देखा है। उसके बाद उसका बेंगलोर मेडिकल आया, जीडी आया, फिजिकल आया, सब मैं क्लियर अपने दम पर करके यार नू बाट देखा आज ज्वाइनिंग आओगी, आज ज्वाइनिंग आओगी, पर बात क्या कर रहे हैं, अब बात टालने लग रहे हैं। एक सीएसबी की Website है, एयरफोर्स की Website है सीएसबी पे आए एक महीने के बाद एक अपडेट दे देवे हैं अक भाई अपनी सीएसबी की Website पर देखते रहो, अक आपने नोटिफिकेशन देवांगी ज्वाइनिंग खातर। और जब ज्वाइनिंग की then दे नोटिफिकेशन दो साल बाद दिखा कर नु कह दिया थारी कैंसिल कर दी।